हेलो प्यारे बच्चों, चैनल DoubtHut में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे साइंस के चैप्टर फर्स्ट के बहुविकल्पी प्रश्न। जी हाँ, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, हम अपना भोजन किससे प्राप्त करते हैं? फर्स्ट पौधों से, सेकंड जंतुओं से, थर्ड दोनों से। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा थर्ड, दोनों से। हम अपना भोजन पौधों में जंतु दोनों से प्राप्त करते हैं, हम दोनों के ऊपर निर्भर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एनपीके किसका संक्षिप्त रूप है? First nitrogen phosphorus potassium, second nitrogen एवं पोटेशियम, थर्ड अमोनियम फास्फोरस एवं कैल्शियम। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, फलीदार पौधों की जड़ों में पाए जाते हैं। नंबर एक राइजोबियम जीवाणु, नंबर दो लैक्टोबैसिलस जीवाणु, नंबर तीन विषाणु। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा फर्स्ट राइजोबियम जीवाणु। ये फलीदार पौधों की जड़ों में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऋतुओं के आधार पर फसलों के वर्ग हैं। फर्स्ट है खरी रबी एवं खरीफ फसलें, सेकंड है दलहनी फसलें, थर्ड है तिलहन फसलें। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा फर्स्ट रबी एवं खरीफ फसलें। फसलों को दो वर्गों में बांटा गया है, रबी और खरीफ। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्षतिग्रस्त बीज जल की सतह पर नंबर एक तैरने लगेंगे, नंबर दो घुल जाएंगे, या नंबर तीन नीचे बैठ जाएंगे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा फर्स्ट तैरने लगेंगे, क्योंकि क्षतिग्रस्त बीज होते हैं वो हल्के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, रबी फसल का समूह है। फर्स्ट गेहूं, धान एवं चना, सेकंड गेहूं, धान एवं मक्का, थर्ड गेहूं, चना एवं मटर। इसका सही आंसर होगा थर्ड गेहूं, चना एवं मटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, खरीफ फसलों का समूह है। धान एवं मक्का, सेकंड चना एवं मटर, थर्ड है गेहूं एवं मक्का। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा फर्स्ट धान एवं मक्का, ये खरीफ फसलों के समूह हैं। नेक्स्ट, इनमें से किस फसल को अधिक पानी की आवश्यकता होती है? फर्स्ट गेहूं, सेकंड धान, थर्ड ऑप्शन है मक्का। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा सेकंड धान। धान को अधिक पानी की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिट्टी को उल्टने पलटने व पोला करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? फर्स्ट निराई, सेकंड जुताई, थर्ड बुआई। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा सेकंड जुताई।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंचाई की आधुनिक विधि कौन सी है? आधुनिक जो आजकल यूज करते हैं, रहट, सेकंड घिरनी या थर्ड छिड़काव तंत्र। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा थर्ड, छिड़काव तंत्र। इस विधि से सिंचाई की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेतों से खरपतवार हटाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? खरपतवार वो होते हैं जो फसल के अंदर पौधों के साथ उग जाते हैं, हमारे न चाहते हुए भी जो फसल के अंदर उगाते हैं वो कहलाते हैं खरपतवार। तो इसका फर्स्ट है कटाई, सेकंड है बुआई, थर्ड निराई। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा थर्ड, निराई। नेक्स्ट क्वेश्चन, मछली के तेल में कौन सा विटामिन होता है? First vitamin A, second vitamin B, third vitamin D. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा थर्ड, विटामिन डी। मछली के तेल में विटामिन डी पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खरीफ फसलें किस ऋतु में उगाई जाती हैं? नंबर एक ग्रीष्म ऋतु में, नंबर दो वर्षा ऋतु में, नंबर तीन शीत ऋतु में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा सेकंड, वर्षा ऋतु में खरीफ फसलें उगाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, रबी फसलें किस ऋतु में उगाई जाती हैं? फर्स्ट वर्षा ऋतु में, सेकंड ग्रीष्म ऋतु में, थर्ड है शीत ऋतु में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा थर्ड, शीत ऋतु में। सर्दियों के अंदर रबी फसलें उगाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा जीव मिट्टी में रहता है? फर्स्ट जोंक, सेकंड मेंढक, थर्ड है केंचुआ। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा थर्ड, केंचुआ। केंचुआ है वो मिट्टी के अंदर रहता है और ये किसान का मित्र जीव है, खाद बनाने में काम आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसान का मित्र जीव है? फर्स्ट चूहा, सेकंड कौवा, थर्ड केंचुआ। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा थर्ड, केंचुआ। ये किसान का मित्र है और ये खाद बनाने के काम आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंचाई का स्रोत नहीं है। फर्स्ट समुंदर, सेकंड झील, थर्ड कुआं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा फर्स्ट समुंदर। ये सिंचाई का साधन नहीं है क्योंकि समुद्र से सिंचाई नहीं की जाती। नेक्स्ट क्वेश्चन, खरपतवार क्या होते हैं? फर्स्ट फसली पौधे, सेकंड औषधीय पौधे या थर्ड अवांछित पौधे। अवांछित जो हमारी इच्छा के विरुद्ध हैं, नहीं चाहते हुए भी। इसका आंसर होगा थर्ड अवांछित पौधे, जो नहीं चाहते हुए भी फसल के अंदर उग जाते हैं वो कहलाते हैं अवांछित पौधे, जिन्हें हम कहते हैं खरपतवार, घास फूस। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में खरपतवार नाशी है। खरपतवार का नाश करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? फर्स्ट बीएचसी, सेकंड है डीडीटी, थर्ड ऑप्शन है टू फोर डी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा थर्ड टू फोर डी। ये एक खरपतवार नाशी है जिसका प्रयोग खरपतवार को ख़त्म करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीज बोने के लिए क्या उपयोग में आता है? First seed drill, second combine या थर्ड कल्टीवेटर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा सीड ड्रिल। ये मशीन है वो बीज बोने के काम में आती है। कंबाइन होता है वो कटाई के काम आता है, कल्टीवेटर है वो जुताई के काम आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फसल कटाई से संबंधित त्यौहार है। First Teej, second Baisakhi, third Diwali. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा सेकंड बैसाखी, जो अप्रैल माह के अंदर आता है और इसमें फसल की कटाई शुरू हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारे देश की मुख्य खाद्य फसलें हैं। खाद्य फसलें जो अधिक मात्रा में खाई जाती हैं, खाने वाली फसलें। गेहूं एवं चना, सेकंड गेहूं एवं मक्का, थर्ड गेहूं एवं चावल। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा थर्ड गेहूं व चावल। ये मुख्य खाद्य फसलें हैं जो अधिक मात्रा में खाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पौधे के कायिक भागों से उगने वाली फसल कौन सी है? नंबर एक सरसों, नंबर दो गेहूं, नंबर तीन गन्ना। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा थर्ड गन्ना। गन्ना है वो कायिक भाग से उगलने वाली सॉरी उगने वाली फसल है। कायिक भाग यानी कि पौधे के ही भागों को काट कर लगाने से मिट्टी में गाड़ दिया जाता है और वही फिर भाग पौधा बन जाता है, तो वो कहलाता है कायिक भाग। नेक्स्ट है, सिंचाई के परंपरागत साधन कौन से हैं? परंपरागत जो प्राचीन समय में प्रयोग में लाए जाते थे, ड्रिप तंत्र, छिड़काव तंत्र या रहट। तो ड्रिप तंत्र और छिड़काव तंत्र हैं ये आधुनिक साधन है, तो परंपरागत हो जाएगा थर्ड, इसका आंसर होगा थर्ड रहट।